Students, welcome to my class. Students, आज का हमारा चैप्टर है chapter number one, introduction to biology, और टॉपिक है Muslim Scientist. आज हम Muslim Scientist के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारी बुक में तीन Muslim Scientist का जिक्र किया गया है, जाबर बिन हयान, अब्दुल मलिक अस्माई और बू अली सीना। तो आज की क्लास में हम दो साइंटिस्ट के बारे में पढ़ेंगे, जाबर बिन हयान और अब्दुल मलिक अस्माई। सबसे पहले हम जाबर बिन हयान के बारे में बात करते हैं। He was born in Iran and practiced medicine in Iraq. Jabir bin Hayyan Iran में पैदा हुए और इन्होंने इराक में तिब की प्रैक्टिस की। He introduced experimental investigation in chemistry and also wrote a number of books on plants and animals. Jabir bin Hayyan ने केमिस्ट्री में तजर्बाती तहकीक का अमल मुतारफ़ करवाया और पौधों और जानवरों पर कई कुतुब तहरीर की। His famous books are Al Nabatat and Al Haywan. इसकी जो मशहूर किताबें हैं उनमें अल नबातात और अल हैवान हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने जाबर बिन हयान के बारे में बात की कि जाबर बिन हयान ईरान में पैदा हुए और इन्होंने इराक में तिब की प्रैक्टिस की, तिब मीन मेडिसिन, और इन्होंने केमिस्ट्री में तजर्बाती तहकीक का अमल मुतारफ़ करवाया, यानी तजर्बाती काम इन्होंने केमिस्ट्री में मुतारफ़ करवाया और पौधों और जानवरों पर कई किताबें भी लिखी। इसकी मशहूर किताबों में अल नबातात जो इसने पौधों पर लिखी और अल हैवान जो इसने जानवरों पर लिखी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब्दुल मलिक अस्माई के बारे में। Abdul Malik Asma'i, he is considered the first Muslim scientist who studied animals in detail. इन्हें पहला मुसलमान साइंसदान माना जाता है जिसने जानवरों का तफसील से मुतालिया किया। His famous writings include, और इनकी मशहूर तहरीरों में कौन-कौन सी हैं जी? अल उबल, अल उबल इसने कैमल पर लिखी थी, यानी कि ऊंट पर। अल खैल, अल खैल इसने घोड़े पर लिखी थी, हॉर्स पर।
अल-वहूश, अल-वहूश इसने जानवरों पर लिखी थी। खुलकुल इंसान जो कि इसने इंसानों पर लिखी थी। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की अब्दुल मलिक अस्माई के बारे में कि अब्दुल मलिक अस्माई को पहला मुसलमान साइंसदान माना जाता है जिसने जानवरों का तफसील से मुतालिया किया और इसकी मशहूर तहरीरों में अल-उबल है जो कि कैमल पर लिखी, अल-खैल हॉर्स पर लिखी, अल-वहूश एनिमल्स पर लिखी और खुलकुल इंसान जो कि इसने इंसानों पर लिखी। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने जाबर बिन हयान और अब्दुल मलिक अस्माई के बारे में पढ़ा। जाबर बिन हयान के बारे में हमने पढ़ा कि जाबर बिन हयान ईरान में पैदा हुए और इन्होंने इराक़ में तिब की प्रैक्टिस की। इन्होंने केमिस्ट्री में तजुर्बाती तहकीक का अमल मुतारफ़ करवाया और पौधों और जानवरों पर कई किताबें तहरीर की और उनकी मशहूर किताबों में अल-निबातात और अल-हैवान है। अल-निबातात इन्होंने पौधों पर लिखी और अल-हैवान जानवरों पर लिखी। फिर हमने अब्दुल मलिक अस्माई के बारे में बात की कि ये वो पहले मुसलमान साइंसदान हैं जिन्होंने जानवरों का तफसील से मुतालिया किया और इनकी मशहूर तहरीरों में अल-उबल जो कि ऊँट पर लिखी, अल-खैल जो घोड़े पर लिखी, अल-वहूश जानवरों पर लिखी और खुलकुल इंसान जो कि इंसानों पर लिखी। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्लास में हम बू अली सीना के बारे में पढ़ेंगे। आज की क्लास से रिलेटेड हमारे questions, write a short note on Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyan पर एक मुख्तसर नोट लिखना है। तो इसमें आप बताएंगे कि जाबर बिन हयान ईरान में पैदा हुए और इन्होंने इराक़ में तिब की प्रैक्टिस की। इन्होंने केमिस्ट्री में तजुर्बाती तहकीक का अमल मुतारफ़ करवाया और पौधों और जानवरों पर कई किताबें लिखी। इनकी मशहूर किताबों में अल-निबातात और अल-हैवान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write down the name of two books of Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyan की दो किताबों के नाम लिखने हैं। तो इसमें अल-निबातात और अल-हैवान दो किताबों के नाम। Next question, write a short note on Abdul Malik Asma'i. Abdul Malik Asma'i पर एक मुख्तसर नोट लिखना है। तो आप इसमें बताएंगे कि अब्दुल मलिक अस्माई को पहला मुसलमान साइंसदान माना जाता है जिन्होंने जानवरों का तफसील से मुताला किया और इनकी मशहूर तहरीरों में अल-उबल ऊँट पर लिखी, अल-खैल घोड़े पर, अल-वहूश जानवरों पर और खुलकुल इंसान शामिल हैं। स्टूडेंट्स, पंजाब टेक्स्ट बुक जहाँ से आपने इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है। तो आज हमने बात की है जाबर बिन हयान के बारे में। आपने ये जो दो लाइनें लिखी हुई हैं अच्छे तरीके से प्रिपेयर करनी है। और इसी तरह हमने फिर बात की अब्दुल मलिक अस्माई के बारे में, इनसे रिलेटेड भी दो लाइनें लिखी हुई हैं, इनको भी आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। Thank you students.